हेलो नमस्कार दोस्तों SRP Education पर एक बार पुने आप सभी विद्यारतियों का हार्दिक स्वागत आज के इस वीडियो में कक्सा 8 के लिए मोडल प्रसंपत्र हल कर रहे हैं कक्सा 8 विशे संस्कृत 72021-22 पूरणाखे असियंग समय है 2 गंटे 30 मिनट प्रसंपत्र में कुलपरचीस प्रसंपत्र है सभी प्रसंपत्र हल करने अदिवारी है अंक बार दिया गया है एक अंक प्रति प्रसंपत्र जो शुरुवात के प्रसंपत्र है वो एक अंक के हैं आगे सभी प्रसंपत्र के सामने उनके अंक बार अंकित है वीडियो को शुरू करने से पहले सभी विद्यारतियों को एक बार पुने रिक्वेस्ट करते हैं यदि आप चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें कक्सा आठवी बोर्ड के सभी मोडल प्रसंद पत्रे आपको इस चैनल पर हल सहीत मिलेंगे प्रसंद करमांक एक मधूर सुक्त रसम के स्रिजन्ती उत्तर होगा संता है दूसरा प्रसने गोहायाम कस्य पद पदती प्रविश्टास पे गुफा में किसके पद चिन पेरों के निशान परवेश करते दिखाई दिये उत्तर होगा सिहाँ से तीसरा प्रसने संदर्सिय इती पद का प्रत्य प्रत्य पूचाए इस पद में कौन सा प्रत्य है तो जिस सब्द के अंत में ये दिखाई दे रहा है उसमें लेप परत्य है पहले उपसरक भी है उसके बाद में दातू है और दातू के शाथ में लेप परत्य जुड़ावाए चोता प्रसन है हिंसा पस्वे परीतो गोरा इत्यतर अव्ये पदम किम अव्ये पद पूचा है इस पद में अव्ये पद कौन सा है जो दी गई पंक्ती है इस पंक्ती में अव्ये पद पूचा है अव्यपद ऐसे पद जिन पर लिंग, पुरूस, वचन, कारक, परते किसी भी परकार का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है उसका जो हिंदी अर्थ रहता है वह सेम रहता है चाएक किसी भी वाक्य में उसे रखें तो उसका अर्थ वही रहता है अर्थ बदलता नहीं है तो इसमें परीते सब्द आया है, बीच में ये परीते सब्द है, वो अव्य पद है परीते सब्द का आर्थ है, चारों और ये एक अव्य सब्द है अगला प्रसन है पांस नम्मर जनाहा सर्वदा आस्मभ्यम कश्टम ददति आत्र रेखांकित पदे का विभक्ती यहां विभक्ती पूची है और रेखांकित यानि अंडरलाइन की आवा सब्द कौन से है उसमें कौन सी विभक्ती है तो यहां अंडरलाइन तो की वी नहीं है लेकिन साइद अस्म भ्यम पद का इनोंने विभक्ती पूची है तो अस्म भ्यम पद में चतूरती विबक्ती है महयम आवाभ्याम अस्म भ्यम अस्म सब्द में है यदि जना सब्द का है विबक्ती तो जना सब्द में विबक्ती है पर्थमा का भवचन अगला प्रसन है प्राचीन इती पदास्ता विलोम पदम किम प्राचीन जो पद है इस पद में विलोम इस पद का विलोम सब्द कोन सा होगा प्राचीन का आर्थे पुराना तो इसका विलोम पद होगा नूतन है गर में सरवादिक रमाणिये और सुन्दर मानोरम कौन होती है उत्तर होगा बगीनी प्रसंद करमाक आठ सावित्री भाई की माता का क्या नाम था सावित्रिया मातू किम नाम आशित सावित्री भाई की माता का नाम था लक्ष्मी भाई नौमकिशने संधी कुरूत संधी करना है इन दोनों पदों को जोड़ना है तो दिर्ख संधी का ये उधारन है चिकिस्षा प्लस आलिये चिकिस्षा में भी अंतिम वरन आ है और आगे भी आ है तो एक आ हट करके सब्द बनेगा चिकिस्षा ले अगला है भोजन काले अपी इसे साथ में जोड़ना है संधी करनी है तो भोजन काले सब्द जैसा है वैसा ही रहेगा जो अगला ए है वो आउग्रे का चिन बन जाएगा और पी लास्ट का जो है वो लिखा जाएगा भोजन काले अपी दस्वाँ प्रसन है अज्ड्यो लिक्किता नाम पदा नाम विपरित आर्थक पदाने लिखत निचे दिये गए पदों में विपरित सब्द याने की विलोम सब्द आपको लिखना है उदय उदय का विपरित सब्द होगा अस्तो अंदकार का होगा प्रकास अगला पसन है ग्यार्वा तद्भव सब्दा नाम क्रिते संस्कृत बासायाम लिखत तद्भव शब्दा नाम कृते संस्कृत बासा याम लिखत दिएगे जो सब्द है इन सब्दों को संस्कृत बासा में लिखना है बहिन को संस्कृत में क्या कहेंगे भगीनी तब तक इस पद के लिए संस्क्रित सब्द होगा तावत यावत सब्द का आर्थ होता है जब तक और तावत सब्द का आर्थ है तब तक प्रसंक्रमाख है बारा संख्यावाची सब्दम संस्क्रित बासायाम लिखत सब्द दिये गए हैं इन सब्द को सब्दों को जो सिंक्यावाची सब्द है इनको संस्कृत बासा में लिखना है जैसे पचास बालक पहले आपको पचास को संस्कृत बासा में लिखना है पंचासत पचास की संस्कृत होगी पंचासत और बालक शब्द के लिए ये भहुचन का प्रियोग करना पड़ेगा बाल काहा पंचासत बाल काहा अठारे पुराण अठारे को संस्क्रित में लिखेंगे अस्टादस अश्टादस पुराण सब्द है तो पुराणा हाँ प्रसन कर्मांग तेरा रिक्तिस्थानानी पूरियत रिक्तिस्थान की पूर्ति करनी है सालेनी रिक्तिस्थान पित्री ग्रिहम आ गचती सालेनी पिता के घर आती है कब आती है ग्रिस्म आउकास माती है तो रिक्तिस्थान में भरा जाएगा ग्रिस्म आउकास है दूसरा परसन इसी पार्ट से समंदित है ब्रात्री जाया या समिचिनम नास्ति रिक्तिस्थान मायेगा ब्रात्री जाया सालिनी अपनी भावी से पूचती है या भावी के बारे में फूचती है कि भावी का स्वास्तिय ठीक नहीं है तो स्वास्तिय के बारे में वो चर्चा करती है तो रिक्तिस्थान में आएगा स्वास्तिय चवद्वा किस्टन है धातू परतियम चे लिकत धातू और परतिय लिको जैसे का पद है व्यक्तुम व्यक्तुम में व्यज धातू है साथ में तुमून परतिय है और नियन्तुम में भी तुमून परतिय है दोनों ही पदों में तुमून परतिय है पंद्रों परसने विशेशे और विशेशन पदों का उचित मेल करो मिलान करना है जैसे अयम प्रदेशे है संस्कृती विशिष्टायाम भारत भूमो मैत्वधाईनी संस्कृती प्राचीन इतियासे एके समवाये इस परकार आपको मिलान करना है उत्रपुष्टिका में सोड़ों परसने वाक्य रचना अर्थ बेदम इस्पष्टी कुरूत इन पदों से वाक्य बना करके इनका अर्थ भी इस्पष्ट करना है पहला पदे परीता है परीते का आर्थ है चारों और जैसे विद्याल्यम परीताह उध्यानम अस्ती परीते शब्द का आर्थ है चारों और विद्याले के चारों और उध्यान है बगिचा है तो परीते शब्द आ गया पूरते का आर्थ है सामने विद्याल्यम पूरते कूपा अस्ती विद्धाले के सामने कुआ है नगे सब्दे नगे सब्द का आर्थ है परवत नग है हिम्माल्य उच्छतमो नगे अस्ती नाग है नाग का आर्थ है साम सरप नाग ग्री है घर में नाग है ग्री है नाग अतिष्टती इन प्रसनों के उत्तर केवल एक पद में लिखना है पांच प्रसने पांच यंकों के हैं पहला प्रसने कुत्र डिजिटल इंडिया इत्य से चर्चा भवती कुत्र यानि कहां डिजिटल इंडिया इसकी चर्चा होती है संपूर्ण विश्वों में भारत देश में डिजिटल इंडिया जो कारिक्रम है उस कारिक्रम की संपूर्ण विश्व में चर्चा हो रही है, संपूर्ण विश्वे पूरे संचार में, उत्र होगा पूरे संचार में इसकी चर्चा होती है, दूसरा प्रसन है केन से मानव से आउशक्ता परिवर्थते है किसके साथ मानव की आउशक्ता बदल जाती है समय परिवर्तन के साथ तो उतर होगा एक पद में काल परिवर्तनेन काल परिवर्तनेन प्रसं करमाग अठारा इसी के प्रसंद है अभी तीन और चार पांच तीन नमर प्रसंद है आपने यहां पर गलत है यहां है आपने वस्तु नाम करिए समय के साम अनिवार्यता ने भविशती बाजार में वस्तु को खरिते समय किसकी आउशक्ता अनिवार्यता नहीं होती है नहीं होगी तो वस्तुम्न खरिते समये आउशक्ता किसकी नहीं होगी रूपिय का नाम रूपियों की आउशक्ता नहीं होगी क्योंकि डिजिटल लेंदेन हो सकता है चोधा प्रसने कस्मिन उद्ध्योगे वृक्षा उपी युजद्नते किस उध्योग में व्रिक्ष काम में लिया जाते हैं तो उत्र होगा करगदो उध्योग कागज का जो उध्योग है उस उध्योग में व्रिक्षों को काम में लिया जाता है पांचवान अध्य सरवाने कार्याने केन साधिताने भवंती आज सभी कारिये किसके दवारा पूर्ण होते हैं तो शंगनक के दवारा यानि कम्प्यूटर के दवारा शंगनके 18 प्रसन है रेखांकित पदम आद्रिते प्रसन निर्मानम कुरूत रेखांकित पद को आधार बानकर के परसन निर्मान करना है लेकिन इस मोडल परसन पत्र में रेखांकित पद दिया नहीं है यदि इन में से जैसे राज्या नाम है या किसी पदों के निचे उच्छी त्रेखांकित कियावा होता अंडरलाइन की हुई होती तो उस पद को आधार बना करके प्रसन निर्मान किया जा सकता है आगे बढ़ते हैं 19 प्रसन अपनी पाट्य पुस्तक में से कोई दो सलोक लिखिये जो इस प्रसन पत्र में नहीं आये हो यह आपको contest करने हैं दो स्लोक दो से अधिकी स्लोक कंटस करने हैं क्योंकि एक दो स्लोक प्रसंद पत्र में भी आते हैं यदि प्रसंद पत्र में आये वे स्लोक आपको नहीं लिखने हैं ये आपको दोनों पाठों के दोनों में से किसी एक पाठ का हिंदी भासा में सार लिखना है 21 है मन्जुसा में दिये गए पद चुन करके वाख्य लिखो इन पदों को आधार बना करके आपको वाख्य की रचना करनी है जैसे प्रियावर्णम अध्ये प्रियावर्णम निर्मलं नास्ती स्वच नहीं है। जीवनम पदगा होशकता है, जीवनम दुर्वाह मस्ती, जीवन कटिन है, और जीवनम एशंतुलनमस्ती, किसी प्रकार आप वाक्य चुन करके लिख सकते हैं। 22 प्रसन है अध्योलिक की सलोकस्य हिंदी भासा या भावार्त लिख, हिंदी भासा में भावार्त लिखना है, तो पहला है अभिवादन सीलस्य नित्यम वर्दोप सेविन, चत्वारी तस्य वर्दंते, आयू विद्या यसो बलम। जो नित्य, व्रिद, या बुजूर्ग, गुरुजन, मातापिता इन सभी का अभिवादन करता है, उनके चारों में वर्दी होती है, चार क्या क्या चीज़े हैं, एक आयू में वर्दी होती है, विद्या में वर्दी होती है, यस में वर्दी होती है, और बल में वर्दी हो 23 प्रसन है मन्जुसा में दियेगे सब्दों की साहिता से कथाम पूरीतवा लिखत बुदिमान शिशे कि पंडित विद्याब्यासार्तम प्रिक्षार्तम शिश्यत्रेव सर्व्यापी नास्ति समाधानम इन पदों को अधार मान करके कथा को पूर्ण करना है 24 प्रसन है तुम रुग्णो अस्मी दिन दवस्य अवकास हार्तम प्रधना ध्यापकम प्रातना पत्रम संस्कृत बासायाम लेकनियम आप बिमार हो इसलिए दो दिन के अवकास के लिए अपने प्रधना ध्यापक जी को प्रातना पत्र संस्कृत बासामें लिखो 25 प्रसनेश संस्कृत बासाया में तुम इती वीसियम निमंद लेक नम कुरूत अथ्वा में है सडक सुरुक्सा के वीसियमें निमंद लिखो धन्यवाद विद्यारति हूँ ये संस्कृत बासा का मोडल प्रसन पत्र हल किया है यदि कोई तूटी हुई है तो समा करें और एक दो और भी संस्कृत बासा के मोडल पेपर हम अपलोड करेंगे और बाकी वीसियों के भी अपलोड करने वाले हैं तो आपसे पुने रिक्वेस्ट है यदि आप चैनल प्रपेली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें धन्यवाद